हरे कृष्णा, मैं हूं दुर्गेश कृष्ण दास और एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Hare Krishna devotion पे। तो आज की एकादशी पुत्रदा एकादशी की व्रत कथा मैं आपके सामने लेकर आया हूं। बहुत ध्यान से सुनिएगा, जिनको पुत्र की प्राप्ति नहीं होती है उनके लिए एकादशी बहुत जरूरी है। एक बात ध्यान रखें कि हमें कर्मकांड हिस्से में कभी नहीं जाना, हमें सिर्फ भगवान की भक्ति करनी है। फिर भी ये एकादशी सभी के लिए बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है। तो आइए बिना वक्त हम शुरू करते हैं हमारी आज की ये कथा। भद्रावती नाम के नगरी में सुकेतुमान नाम के राजा राज्य किया करते थे, जिनकी कोई संतान नहीं थी। उनकी पत्नी शव्या इस बात को लेकर काफी परेशान रहती थी कि उन्हें संतान है। अब सुकेतुमान इस बात को लेकर परेशान है कि अगर मेरी मृत्यु हो जाती है तो मुझे पिंडदान कौन देगा। जिस घर में पुत्र नहीं होता उसके पितरों और देवताओं का कर्ज आखिर कौन उतारेगा। काफी जन्मों के पुण्य के बाद किसी के घर में पुत्र की प्राप्ति होती है। उसी सुकेतुमान के जो पितृ होते हैं वो भी रो रो के पिंडदान लेते हैं कि आने वाले भविष्य में हमको पिंडदान कौन देगा, हमारा उद्धार कौन करेगा। इस बात की चिंता में एक दिन सुकेतुमान राजा अपने घोड़े पे सवार होकर एक जंगल की तरफ निकल जाते हैं। साथ ही साथ वो ये भी विचार करते हैं क्यों ना मैं आत्महत्या कर लूं, लेकिन ये बात उनको ध्यान आती कि आत्महत्या करने से निश्चित रूप से मुझे पाप लगेगा, तो वो तुरंत आत्महत्या करने के विचार को रोक देते हैं। अब जब वो घोड़े पे सवार होकर जंगल की तरफ निकले हैं, वो देखते हैं चारों तरफ पशु पक्षी, सिंह, हाथी, हाथिनी अपने बच्चों के साथ घूम रहे हैं, यानी पूरा परिवार जंगल में सारे जीव जंतु का उस राजा को दिख रहा है। इस बात पे राजा विचार करते कि मैंने तो न जाने कितने यज्ञ किए हैं, ब्राह्मणों को आ, ब्राह्मणों को अच्छा अच्छा प्रसादम, अच्छा अच्छा व्यंजन खिलाया है, फिर मुझे पुत्र की प्राप्ति क्यों नहीं हुई। ऐसे करते करते काफी थक गए और उनको प्यास लगने लगी, और जब प्यास लगने लगी तो उस प्यास को मिटाने के लिए वो एक सरोवर तक जा पहुंचे। राजा वहां देखते हैं कि सरोवर के आसपास कुछ मुनियों ने आश्रम बना रखा है। अब राजा की दाहिनी आंख फड़कने लगी और जैसे ही दाहिनी आंख फड़की, राजा को लगा कि जरूर कुछ ना कुछ तो शुभ संकेत यहां पर मिलने वाला है। राजा वो मुनियों के पास जाके प्रणाम करके उनके सामने बैठ जाते हैं। सारे मुनियों से कहते हैं कि हम तुमसे बहुत प्रसन्न है राजन, बताइए तुम्हारी क्या इच्छा है। तब राजा पूछते हैं, हैं मुनियों, आप कौन हैं और आप यहाँ क्या कर रहे हैं? तो ऋषि मुनि कहते हैं कि आज पुत्र प्राप्ति की एकादशी है, पुत्र देने वाली एकादशी है, putrada ekadashi. तो हम लोग विश्वदेव हैं और यहाँ सरोवर में स्नान करने के लिए आए हैं और पूजन करने आए हैं। इस बात पे राजन कहते हैं कि मेरी भी कोई संतान नहीं है, कृपया करके मुझ पे अपनी कृपा बरसाइए, मुझे एक पुत्र प्राप्ति का वरदान दीजिए। तब मुनिवर कहते हैं कि राजन, तुम पुत्रदा एकादशी व्रत का पालन करो और द्वादशी के दिन पारण कर देना।
तुम्हें भगवान की कृपा से पुत्र की प्राप्ति सुनिश्चित हो जाएगी। फिर क्या था, राजा ने putrada ekadashi के व्रत का पालन किया, विधि पूर्वक पूजन किया, द्वादशी के दिन पारण कर कुछ समय बाद उस घर में एक पुत्र की प्राप्ति हुई। राजन को आखिर एक पुत्र की प्राप्ति हुई। तो ये पुत्रदा एकादशी महामात्य सुनने वाले, कहने वाले, श्रवण करने वाले सभी को बहुत ही पुण्य प्राप्त होता है। वो अंत में स्वर्ग को प्राप्त होते हैं। हमें स्वर्ग में नहीं जाना, हमें स्वर्ग में नहीं जाना, हमें तो भगवान की सेवा करनी है। इसलिए मैंने कहा शुरू में कि कर्मकांड हिस्से में मत जाइएगा। हाँ, पुत्र की प्राप्ति निश्चित रूप से होगी अगर भगवान पे श्रद्धा है और आप इस एकादशी का पालन काफी श्रद्धा के साथ करते हैं तो। तो आज के लिए इतना काफी है। वीडियो पसंद है तो लाइक करें, comment करें, शेयर करें। एकादशी की कथा मैं ऐसे ही लेकर आता रहूंगा, पर उसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना पड़ेगा। हरे कृष्णा।